Hello everyone, welcome back to Infinity Lectures. So JMI Jamia Millia Islamia का ऑफिशियल एडमिशन ब्रोशर आ चुका है, आप jmi के ऑफिशियल साइट पे जाके चेक कर सकते हैं। सो, आज के इस वीडियो में मैं आपको एडमिशन के बारे में बताऊंगी। जैसा कि jmi में बहुत सारे यूजी एंड पीजी लेवल पे डिग्री एंड डिप्लोमा कोर्सेज होते हैं। डिग्री के अलावा आप यूजी एंड पीजी लेवल पे डिप्लोमा कोर्स कर सकते हैं, एडवांस डिप्लोमा कर सकते हैं, अलग अलग लैंग्वेजेस में होते हैं। सो, सभी कोर्सेज के लिए जो एडमिशन है, एंट्रेंस आपको अलग अलग एंट्रेंस एग्जाम देने पड़ सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि jmi का खुद का जो एंट्रेंस होता है उसी के बेसिस पे सारे कोर्सेज़ के लिए एडमिशन्स हो, ठीक है। तो किन कोर्सेज़ के लिए आपको CUET देना है, कौन से कोर्स के लिए नीट या JEE Main देना है और कौन से वो यूजी एंड पीजी लेवल के कोर्सेज है जिसके लिए आपका jmi का जो खुद का एंट्रेंस होता है वो आपको देना है। जैसा कि JMI Jamia Millia Islamia एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है जिसे एनआरएफ ने सिक्स्थ रैंकिंग दी है और इस सेंट्रल यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के लिए कुछ यूजी कोर्सेज में एडमिशन लेने के लिए आपको CUET भी देना होता है, ठीक है। सो बीटेक जो कि एक प्रोफेशनल कोर्स है, इसके लिए आपको JEE Main का एंट्रेंस एग्जामिनेशन देना है, साथ ही साथ आपको jmi का भी फॉर्म भरना है। जब आप jmi का फॉर्म भरोगे तो उस टाइम JEE Main का एप्लीकेशन नंबर फिल करना पड़ता है। सो JEE Main का भी फॉर्म भरना है आपको, साथ ही साथ jmi का भी फॉर्म भरना है अगर आप jmi से बीटेक कोर्स करना चाहते हैं। अगर आप बीआर्क jmi से करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको NATA नाटा का एंट्रेंस एग्जामिनेशन देना होगा और इसके लिए भी आपको सेपरेट jmi का भी फॉर्म भरना होगा। BDS course के लिए आपको नीट एंट्रेंस एग्जामिनेशन देना है, तो यहाँ पे BDS के लिए कोई सेपरेट jmi का फॉर्म नहीं भरना है, तो नीट स्कोर कार्ड के थ्रू यहाँ पे BDS के लिए एडमिशन हो जाता है jmi में। इसके बाद कुछ यूजी डिग्री कोर्सेज है जिसके लिए आपको CUET होगा और ये इसी बार होना है। 2022 से ये स्टार्ट हुआ है कि CUET के स्कोर कार्ड के थ्रू आप टेन यूजी डिग्री कोर्सेज के लिए एडमिशन ले सकते हैं। CUET that is common university entrance test और ये एक ऐसा नेशनल लेवल का एंट्रेंस एग्जामिनेशन है जिसके थ्रू जितने भी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ है उन सभी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में यूजी लेवल के डिग्री कोर्सेज करने के लिए आपको CUET entrance examination देना पड़ता है। सो JMI में BA honours के लिए कुछ ही स्पेशलाइजेशन है जिसके लिए आपको CUET देना है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। BA honours आप तुर्किश लैंग्वेज एंड लिटरेचर से कर सकते हैं, संस्कृत से कर सकते हैं और ये चार कोर्स आप जो देख रहे हैं इसके लिए आपको जनरल टेस्ट देना है जो कि सेक्शन थर्ड है। अगर आपको CUET का एग्ज़ाम पैटर्न नहीं पता है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा वीडियो को, वो वीडियो एक बार देख लीजिएगा। डिटेल में एग्ज़ाम पैटर्न डिस्कस किया गया है। चार सेक्शंस होंगे, section first A first B जो कि आपका लैंग्वेज टेस्ट होगा, बाकी जो सेक्शन सेकंड जो होगा वो डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट होगा। सो, यहाँ पे आप BA honours अगर हिस्ट्री से करना चाहते हैं तो आपको हिस्ट्री एग्जाम देना है, मतलब CUET का जो डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट है उसमें आपको हिस्ट्री ऑप्ट करना होगा। BA honours Hindi के लिए हिंदी का एग्जाम देना है, BA honours economics के लिए इकोनॉमिक्स का एग्जाम देना है, BSc biotechnology के लिए आप बायोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री या बायोटेक्नोलॉजी, इन तीन में से कोई भी एक एग्ज़ाम दे सकते हैं जो कि आपको डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट में मिल जाएगा।
B Voc solar energy and BSc honours physics के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ फिजिक्स का एग्ज़ाम देना है, बाकी कोई अदर लैंग्वेज या जनरल टेस्ट नहीं देना है। बाकी जो other UG degree and diploma courses है, पीजी डिग्री कोर्सेज है, उन सभी के लिए आपको JMI का एंट्रेंस ही देना है। यूजी डिग्री की बात करें तो बीए है, बीए ऑनर्स, बीकॉम ऑनर्स है, बीएससी, बीएससी ऑनर्स है, बीएफए, बी डिज़ाइन, बीटीटीएम है, बीएचएम, बीएलएलबी, बी वॉक और पीजी डिग्री कोर्सेज के लिए like M Tech, M Arch, M Plan, M Voc, M Com, M A, जितने भी पीजी डिग्री कोर्सेज है उन सभी के लिए आपको JMI का एंट्रेंस देना है। सो, सबसे पहले तो एलिजिबिलिटी कंडीशन आप प्रोग्राम वाइज देख लीजिएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी एडमिशन ब्रोशर का, और हर एक प्रोग्राम के लिए डिटेल एलिजिबिलिटी कंडीशन दी गई है, उसके बाद ही आप अप्लाई कीजिएगा। सो एप्लीकेशन आपकी आज से ही स्टार्ट हुई है। सो फोर्टीन अप्रैल टू ट्वेल्व मई तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं ऑनलाइन मोड में। एंड यहाँ पे करेक्शन विंडो जो है uh, वो थर्टीन टू फिफ्टीन मई तक आप अपना जो भी करेक्शन करना है वो कर सकते हैं। सो, यहाँ पे बेसिकली जो आपका एडमिशन होगा, JMI का जो एंट्रेंस होगा, उसके बाद कुछ कोर्सेज के लिए आपको पर्सनल इंटरव्यू या फिर ग्रुप डिस्कशन भी देने पड़ सकते हैं। सो शॉर्टलिस्ट होने के लिए आपको मिनिमम थर्टी परसेंटेज डिस्क्रिप्टिव पार्ट में स्कोर करना है और जो ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस होंगे उसमें आपको कम से कम फिफ्टीन परसेंटेज स्कोर करना है ताकि आप शॉर्टलिस्ट हो जाओ पर्सनल इंटरव्यू या फिर ग्रुप डिस्कशन के लिए। तो ये कुछ ही कोर्सेज के लिए आपका पीआई या फिर जीडी हो सकता है, ठीक है। तो अगर कोई भी डाउट है JMI से रिलेटेड आप कमेंट कर सकते हैं एंड अप्लाई करने का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, वहाँ से डायरेक्टली ऑनलाइन मोड में आप अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट आपकी ट्वेल्थ मई टू थाउजेंड ट्वेंटी टू है, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much and take care.